रखते हुए badruddin ajmal को डिफेंड कर रहे हैं। जनाब Sambit Patra,
देखिए, देखिए अमीश भाई, बड़ा आश्चर्य का विषय है। आपने अभी बाइट चलाया, अजमल साहब क्या कह रहे थे? अजमल साहब बतौर एमपी कह रहे थे ये तो जिसके नसीब में जितना जितना लिखा है वो बहुत सारे बच्चे पैदा करने चाहिए और मुसलमानों को कौन सी सरकारी नौकरी मिलने वाली है, कोई सरकारी नौकरी नहीं मिलने वाली है, इसलिए बहुत सारे बच्चे पैदा करो। ये बिल्कुल क्लियरली अजमल साहब ने कहा। दूसरी बात है, आप देखिए ये पहली बार कोई अजमल साहब ने ऐसा नहीं कहा हो। ये जो मुस्लिम लीडरशिप स्थापित करने
अरे संबित जी, सुरेंद्र सिंह ने जो
एक सेकंड, आपके बीच में बोले वो
की कोशिश की जा रही है, ये, ये सबके बीच में क्यों बोलते हैं अमीश भाई?
कहा है वो तो, वो उसके बारे में भी तो कंडेम कर दीजिए ना।
आप थोड़े अच्छे लोगों को डिबेट में बुलाया करें जो दूसरों को सुन भी ले, ताकि कुछ कंक्लूजन में हम पहुंचे।
अरे डॉक्टर साहब, लोकसभा में हार गए तो हम पे
देखिए अमीश भाई, चाहे, चा,
नहीं, एक,
गुस्सा निकालेंगे क्या?
चाहे ये अजमल बद, चाहे ये
एक सेकंड, एक सेकंड,
ये सब मत किया कीजिए।
नहीं, ये पर्सनल कमेंट्स मुझे लगता है नहीं करना चाहिए।
चाहे ये badruddin ajmal हो, चाहे ये ओवैसी, चाहे ये अज-, बद-, badruddin ajmal हो, चाहे ओवैसी हो, कहीं ना कहीं इनके अंदर एक कंपटीशन चल रहा है कि मुझसे बड़ा जिन्ना कोई नहीं हो सकता। अब देखिए, हर विषय को हिंदू और मुसलमान करना है। एनआरसी का विषय अगर घुसपैठिए वर्सेस इंडियन होता है तो उसमें भी रोहिंग्या इनको अपने दिखते हैं और बाकी बेगाने दिखते हैं, उसको भी हिंदू मुस्लिम करना है। कॉमन सिविल कोड के बारे में बात होती है तो उसमें भी हिंदू मुसलमान कर लेना है। ट्रिपल तलाक के विषय में बात होती है जो कि महिलाओं के स्वतंत्रता का विषय है, महिलाओं की डिग्निटी का विषय है, उसमें भी ये नेता आके उसको कहीं ना कहीं धर्म का अमली जामा पहना देते हैं।
अरे भाई एनआरसी के विषय में हिंदू मुस्लिम तो आप ही कर रहे थे ना।
देखिए, देखिए, अम, अम, अमीश भाई, अमीश
माननीय अमित शाह जी क्या कह रहे थे
आप
भाई,
कि हम
अपनी उनको,
मैं चाहूंगा कि
हिंदू,
आप अपनी
ये अमीश भाई कम से कम ये बीच में तो ना चिल्लाएं।
सिख, जैन ये सब लोगों को देंगे, मुसलमानों को नहीं देंगे, तो
देखिए आप,
ए, ए, ए,
आपने किया ना हिंदू मुस्लिम।
देखिए आप पढ़े लिखे व्यक्ति
एक, एक, आप नहीं कर
अरे
लगते
रहे ना हिंदू
सर थोड़ा
हैं, आप ऐसे बीच में
मुसलमान?
सा पढ़ के आइए
नहीं, नहीं,
क्यों चिल्लाते हैं?
संबित जी,
ए, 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 एक सेकंड, एक सेकंड, एक
आप बीच में क्यों चिल्लाते
मुसलमानों पे
सेकंड, एक सेकंड,
हैं?
इल्जाम लगाने के बजाय थोड़ा सा पढ़ के आ जाइए।
आप बीच में क्यों चिल्लाते हैं? आप दूसरों से सीखिए।
आप इतने बड़े डिबेट में आते हैं,
एक
सुबूही खान भी बैठी
माननीय अमित शाह
सेकंड, एक सेकंड, रुकिए, रुकिए,
हुई है, वो बीच में चिल्ला रही हैं।
जी का बयान तो सुन लीजिए।
रुकिए, रुकिए।
हम बीच में चिल्लाते हैं किसी के नहीं, हम लोग कोई, हम लोग किसी के,
आपके बीच में बोले वो, ए, अगर आप हिंदू मुसलमान नहीं कर रहे तो क्यों बीच में बोल रहे हैं? Let him complete. आप अपनी बात रख लीजिएगा, अतीकुर रहमान भी अपनी बात को रखेंगे, वो भी शांत है ना।
देखिए आप, आपके, देखिए आपके नाम के आगे स्कॉलर लिखा हुआ
नहीं नहीं, एक सेकंड,
फैक्ट को
है, कम से कम स्कॉ-,
शांत बैठिए
सही कर देता हूं मैं।
हाँ, क-, नहीं, आप सही अपने समय पे करिए। आपके नाम के आगे स्कॉलर लिखा हुआ है, कम से कम स्कॉलर्स का तौहीन तो मत करिए। पढ़े लिखे लोग ऐसे व्यवहार थोड़ी करते हैं। आप आराम से डायरी पढ़िए, मेरे बोलने के बाद बोलिएगा।
आप गुस्सा क्यों हो रहे हैं डॉक्टर साहब?
देखिए अमीश भाई, बहुत दुखद, देखिए अ-, अमीश भाई,
गुस्सा मत होइए, लोकसभा में हार जीत लगी
आप। अच्छा, ये
कोई मैं गुस्सा नहीं,
रहती है, गुस्सा मत कीजिएगा, गुस्सा मत कीजिएगा डॉक्टर साहब,
नहीं, नहीं, एक, एक सेकंड, एक सेकंड, एक, एक, एक सेकंड, नहीं,
अमीश भाई ये, अमीश भाई
समझा कीजिए,
एक सेकंड, ये
ये कहां से पकड़ के लाए हो इस अनपढ़ गंवार को, कहां से पकड़ के लाते हो आप?
आप बड़े डॉक्टर हैं। <laughs> अरे गुस्सा नहीं करना चाहिए,
नहीं,
इनको ऐसे ही जवाब
नहीं,
आप समझा कीजिए,
देना चाहिए।
नहीं, एक सेकंड,
ये अनपढ़ गंवारों को आप
समझा कीजिए,
नहीं,
जो स्कॉलर करके
नहीं नहीं समझा
क्यों बहस को खराब कर रहे हैं?
बैठाते हो ना, ये
नहीं, नहीं,
कीजिए आप,
बहुत दुखद विषय है।
नहीं, नहीं, क्यों बहस को खराब कर रहे हैं आप?
कोई बात नहीं, अगली बार आप जीत जाएंगे।
ना ये एजेंडा आपका क्या है, मैं बहस नहीं होने दूंगा? ना ना, क्या एजेंडा आपको मौलाना साहब?
नहीं बिल्कुल, हम तो दे रहे हैं ना, हम तो दे रहे हैं ना, हम तो एजेंडा दे रहे हैं।
नहीं, आपका क्या एजेंडा, बहस नहीं होने दूंगा मैं।
मैं इनको सही करवा रहा हूं कि अमित शाह जी ने कहा था हिंदू मुस्लिम की बात, किसी मुसलमानों ने नहीं बात की थी एनआरसी के बारे में,
एक सेकंड,
अरे
तो ये आपको
Shoaib Jamai,
अमीश भाई, क्या बात
थोड़ा फैक्ट मालूम
शोएब
हो सकती है या ये
होना चाहिए ना।
जमाई, ये शुक्रवार को आपकी मस्जिद में तकरीर नहीं है कि नॉन स्टॉप बोलेंगे आप।
सबके बीच में चिल्लाते रहेंगे?
और रुकिए, आपको ऑडियो डाउन करना पड़ेगा मुझे अब।
अरे मैं कहां मौलवी हूं।
ना,
Sambit Patra, make your point.
ना।
देखिए अमीश भाई, जहां तक टू चाइल्ड का नॉर्म है, कुछ फैक्ट्स आपको यहां जानना पड़ेगा। कोई assam पहला राज्य नहीं है हिंदुस्तान में जिसने टू चाइल्ड पॉलिसी शुरू किया, वो बारहवां राज्य है। मैं राज्यों का नाम पढ़ देता हूं जहां टू चाइल्ड पॉलिसी चलती है। बिहार, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र और उत्तराखंड। इन तमाम राज्यों में लोकल बॉडी चुनाव के लिए, म्युनिसिपल चुनाव के लिए, अर्बन बॉडी चुनाव में अगर किसी भी कैंडिडेट के दो से अधिक बच्चे हैं तो वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। इनमें से बहुत बीजेपी शासित है, कई जब ये कानून बना था तो बीजेपी शासित नहीं थे। ये देश के भले के लिए। एक विषय यूएन ने कहा था कि 2024 से 2027 तक भारत जो है वो चाइना से आगे जा सकता है जनसंख्या में, मगर आपको जान के आश्चर्य होगा ये विस्फोट इतने तेजी से बढ़ रहा है कि अब उसको यूएन ने रिवाइज कर दिया है कि 2022 तक भारत चाइना से आगे चला जाएगा। ऐसे में अगर भारत अपनी जनसंख्या पर कंट्रोल ना करे, रिसोर्सेज को अपने कंट्रोल में ना लाए, तो आप बताइए भारतवर्ष जाएगा कहां? तीसरी बात है, आप देखिए कुछ ये जो बैठे हुए हैं तथाकथित मौलाना इत्यादि, ये तो याकूब मेमन को कहते हैं कि Yakub Memon was hanged because he was Muslim. Yakub Memon के लिए ये लोग डिबेट करने आते हैं, जाकिर नाइक के समर्थन में डिबेट करने आते हैं, कमलेश तिवारी के हत्यारे पकड़े जाते हैं तो इनके नुमाइंदे उनके घर में जाकर कहते हैं कि
देखिए अभी इन्होंने किया ना पर्सनल। अरे नाथूराम गोडसे को
अतिकुर
हम लीगल
मुर्दाबाद कह दीजिए ना आप भी।
रहमान आएंगे, अतिकुर रहमान आएंगे।
सपोर्ट देंगे, हम
shoaib
नहीं नहीं,
लीगल
जमाई रुकिए, अपने टर्न पे
नाथूराम
एड देंगे,
बोलिएगा।
गोडसे को मुर्दाबाद कह दीजिए ना।
हम लीगल एड देंगे, हम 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 लीगल एड देंगे। ये वो लोग हैं जो आईएसआईएस के जब लोग पकड़े जाते हैं
लीगल एड देंगे नाथूराम गोडसे के सोच वालों को।
shoaib jamai, अब आप बीच में अगर ऐसे इंटरवीन करेंगे तो मैं बहस नहीं हो पाएगी ऐसे।
हैदराबाद में, तब इन लोगों ने आईएसआईएस, हाँ, तो, तो आईएसआईएस के लोगों को लीगल एड देते हैं। हर विषय को एक धर्म का अमली जामा पहना, पहनाना और उसको एक खराब मोड़ में लाके खड़ा करना।